दोस्तों, आज आप सुनेंगे व्योमकेश बख्शी सीरीज की कहानी। व्योमकेश बख्शी एक फिक्शनल जासूसी कैरेक्टर है जिसकी रचना की थी प्रसिद्ध बंगाली लेखक शारदेंदु बंदोपाध्याय जी ने। ये कैरेक्टर ब्योमकेश बख्शी पूरी तरह से सर कॉनन डॉयल के शर्लक होम्स से प्रेरित है और उसी की तरह तेज बुद्धि वाला और एनालिसिस करके चीज़ों का नतीजा निकालने वाला जासूस है। जिस तरह से होम्स के साथ उसका दोस्त जॉन वॉटसन हमेशा मौजूद रहता है, उसी तरह व्योमकेश बख्शी के साथ मौजूद रहता है उसका दोस्त अजीत बैनर्जी। अब क्योंकि इसकी रचना बंगाली लेखक ने की है तो सारी कहानियों की बैकग्राउंड भी बंगाल ही है। सारे पात्रों और जगहों के नाम सब बंगाली हैं। शारदेंदु जी ने ये कुल मिलाकर बत्तीस kahaniyan लिखी थीं। तैंतीसवीं कहानी उन्होंने लिखनी शुरू की थी, लेकिन उनकी असमय मौत के कारण ये कहानी अधूरी ही रह गई। इस सीरीज की पहली कहानी का नाम है सत्यान्वेषी, यानी सत्य की खोज करने वाला, और बत्तीसवीं कहानी का नाम है लोहे का बिस्किट। आज आप सुनेंगे इस सीरीज की पहली कहानी सत्यान्वेषी, यानी सत्य की खोज करने वाला। और हाँ, एक बात और, इन अधिकतर कहानियों में ठीक शर्लॉक होम्स की कहानियों की ही तरह जो मैं कैरेक्टर है वो है व्योमकेश बख्शी का प्यारा दोस्त अजीत बैनर्जी। सब कहानियों में तो नहीं, लेकिन अधिकतर कहानियों में मैं वही होता है। तो आइए शुरू करते हैं कहानी सत्य की खोज करने वाला। ब्योमकेश से मेरी पहली मुलाकात सन 1925 की बसंत ऋतु में हुई थी। मैं तभी तभी यूनिवर्सिटी से पढ़कर निकला था। मुझे नौकरी वगैरह की कोई चिंता नहीं थी। अपना खर्च आसानी से चलाने के लिए मेरे पिता ने बैंक में एक बड़ी रकम जमा कर दी थी, जिसका ब्याज मेरे कलकत्ते में रहने के लिए पर्याप्त था। इसमें बोर्डिंग हाउस में रहना, खाना पीना, ये सब आसानी से हो जाता था। और इसीलिए मैंने शादी के बंधन में ना बंधकर साहित्य और कला के क्षेत्र में खुद को समर्पित करने का फैसला किया। मेरे मन में ये ललक थी कि मैं इस फील्ड में कुछ ऐसा कर दिखाऊं जो बंगाल के साहित्य की काया पलट कर सके। जवानी के दिनों में बंगाल के युवा लड़कों में ऐसी इच्छा का होना कोई हैरानी की बात नहीं है, लेकिन अक्सर होता यह है कि इस दिवा स्वप्न को टूटने में ज़्यादा समय नहीं लगता। खैर, वो एक अलग बात है। फिलहाल मैं ब्योमकेश से अपनी पहली मुलाकात की कहानी को ही आगे बढ़ाता हूँ। कलकत्ते को अच्छी तरह से जानने वाले भी शायद ये नहीं जानते होंगे कि कलकत्ता के ठीक बीचों बीच एक ऐसा भी इलाका है जिसके एक तरफ तो है नॉन बंगाली लोगों की गरीब बस्ती, दूसरी तरफ एक और गंदी बस्ती और तीसरी तरफ पीत वर्ग के चीनियों की कोठरियां हैं। इस त्रिकोण के बीचों बीच एक ट्रायंगल आकार का ज़मीन का टुकड़ा है जो दिन में तो बाकी जगहों की तरह ही नॉर्मल दिखाई देता है, लेकिन शाम होने के बाद उसकी पूरी तरह से कायापलट हो जाती है।
आठ बजते बजते सारी दुकानों के शटर बंद हो जाते हैं और रात का सन्नाटा छा जाता है। कुछ एक पान सिगरेट की दुकानों को छोड़कर बाकी सब कुछ अंधेरे में विलीन हो जाता है। सड़कों पर सिर्फ कभी कभी कुछ परछाइयां नजर आती हैं। अगर भूले भटके कोई आदमी इस तरफ आ भी निकले तो वो यही कोशिश करता है कि जल्दी से जल्दी इस इलाके को पार कर ले। मैं ऐसे इलाके के पड़ोस में स्थित बोर्डिंग हाउस में कैसे आया, ये सब बता के आपको बोर करने का कोई फ़ायदा नहीं। बस इतना कहना काफ़ी होगा कि दिन के उजाले में मुझे इस तरह का कोई संदेह हुआ ही नहीं। और फिर दूसरी बात, मुझे मेस के ग्राउंड फ्लोर पर एक बड़ा सा हवादार कमरा अच्छे से किराए पर मिल गया था, इसलिए मैंने तुरंत उसे ले लिया। ये तो काफ़ी दिन बाद मुझे पता चला कि उन सड़कों पर हर महीने दो तीन कटी फटी लाशों का मिलना आम बात थी और हफ्ते में कम से कम एक बार आस पड़ोस में पुलिस का छापा पड़ना भी बिल्कुल आम बात थी। लेकिन जब तक ये सब मुझे पता चला तब तक मुझे उस कमरे से एक तरह का लगाव सा हो गया था और अब कहीं और जाने की मेरी इच्छा नहीं थी। वैसे भी दिन छिपने के बाद अक्सर मैं अपने कमरे में ही रहता था और अपने साहित्यिक कामों में लगा रहता था, इसलिए पर्सनल तौर पर मुझे डर का कोई कारण नज़र नहीं आया। मेस के ग्राउंड फ्लोर पर कुल मिलाकर पांच कमरे थे। हर एक में एक एक आदमी रहता था। ये पांचों लोग मध्यम आयु के थे। इनके परिवार कलकत्ता से बाहर गांवों में या दूसरे शहरों में रहते थे। ये लोग कलकत्ता में नौकरी करते थे। हर शनिवार की शाम को वो अपने घर चले जाया करते और सोमवार को सुबह दफ्तर जाने के लिए फिर से आ जाते। काफ़ी अरसे से ये लोग इस मेस में ही रह रहे थे। हाल ही में उनमें से एक आदमी रिटायर होकर घर चला गया तो उसका खाली कमरा मुझे मिल गया था। दफ्तर से आने के बाद ये सभी लोग एक जगह इकट्ठे होकर ब्रिज या पोकर खेलते और उनकी ऊंची आवाज़ों से मेस गुलजार हो जाता। इनमें से एक थे अश्विनी बाबू, ब्रिज खेलने में बड़े ही उस्ताद, और उनके जोड़ीदार थे घनश्याम बाबू। वो जब जब कोई बाजी हार जाते तो हंगामा खड़ा कर देते। ठीक नौ बजे महाराज खाने का ऐलान करता और सब लोग खेल को छोड़कर आराम से खाने की मेज़ पर जाकर बैठ जाते। खाने के बाद सब अपने अपने कमरों में चले जाते। मेस का यही रूटीन बिना किसी बदलाव के बड़े आराम से चलता रहता था। धीरे धीरे मैं भी इसी रूटीन का एक हिस्सा बन गया। यहाँ के जो मकान मालिक थे उनका नाम था अनुकूल बाबू। उनका कमरा भी ग्राउंड फ्लोर पर था। वे पेशे से होम्योपैथ डॉक्टर थे। व्यवहार में सीधे साधे और मिलनसार टाइप के आदमी थे। शायद कुंवारे भी थे क्योंकि वहां उनके साथ और कोई नहीं रहता था। वे किराएदारों की ज़रूरतों की देखभाल करते और दोनों टाइम नाश्ते और खाने का भी इंतज़ाम करते थे। ये सारा काम वो बड़ी ही मुस्तैदी से पूरा करते थे। किसी भी किराएदार को शिकायत का मौका देते ही नहीं थे।
एक बार महीने की पहली तारीख को पच्चीस रुपये का भुगतान कर देने के बाद पूरा महीना किराएदार तसल्ली से वहां रह सकता था। डॉक्टर साहब रोगियों में अपनी दवा के लिए भी बड़े मशहूर थे। हर रोज़ सुबह शाम उनके कमरे के बाहर मरीजों की लाइन लगी रहती थी। वो दवाओं के लिए बहुत ही मामूली सी फीस लेते थे। उनका नियम था कि पेशेंट को देखने के लिए उनके घर बहुत ही कम जाते थे और कभी जाते भी थे तो उसकी फीस नहीं लेते थे। जल्दी ही मैं भी उनका फ़ैन बन गया। हर रोज़ सुबह दस बजे के करीब मेस के सभी लोग अपने अपने ऑफिस चले जाते और पूरे मेस में बस हम दोनों ही रह जाते। इसीलिए अक्सर लंच हम लोग एक साथ ही करते थे। हमारी पूरी दोपहर न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस पर चर्चा करने में बीत जाती। वैसे तो डॉक्टर सीधे साधे व्यवहार वाले आदमी थे, लेकिन उनके अंदर एक खास बात थी, उनकी नॉलेज बहुत ही ज़्यादा विस्तृत थी। उनकी उम्र चालीस से ज़्यादा नहीं होगी और नाम के आगे कोई डिग्री वगैरह भी नहीं थी, लेकिन हर विषय में उनकी जानकारी इतनी ज़्यादा होती थी कि कई बार तो मैं हैरान रह जाता था। जब मैं उनकी तारीफ करता तो वो थोड़ा शर्मा जाते और बस इतना ही कहते, दिन भर करने को तो कुछ है नहीं, इसलिए घर पर ही रहकर पढ़ता रहता हूँ। मुझे ये सारा ज्ञान इन किताबों से ही मिला है। इसी तरह रहते हुए मुझे कुछ महीने बीत गए। एक दिन सुबह करीब दस बजे मैं अनुकूल बाबू के कमरे में बैठा अखबार पढ़ रहा था। अश्विनी बाबू मुंह में पान दबाकर अपने काम पर चले गए थे और उनके बाद घनश्याम बाबू भी। जाने से पहले उन्होंने डॉक्टर से दांत के दर्द के लिए दवा ली थी। बाकी बचे दोनों लोग भी अपने टाइम पर निकल गए थे। अब मेस पूरे दिन के लिए खाली हो गया था। कुछ पेशेंट अभी भी डॉक्टर के इंतजार में खड़े थे। उनको दवा देकर निपटाने के बाद डॉक्टर ने अपना चश्मा माथे पर चढ़ाया और मुझसे बोले, आज अखबार में कोई खास समाचार है क्या? हमारे पड़ोस में कल रात फिर से पुलिस ने छापा मारा है, मैंने बताया। हाँ, ये तो रोज का किस्सा है। अरे नहीं, वो तो थोड़ा दूरी पर होता है, ये वाला तो बिल्कुल हमारे पड़ोस में हुआ है, मकान नंबर छत्तीस में, कोई शेख अब्दुल गफ्फार है उसके घर में। अच्छा वो, उसे तो मैं जानता हूँ, वो तो अक्सर इलाज के लिए मेरे पास आता है। क्या लिखा है खबर में, किस चीज़ के लिए छापा पड़ा? कोकीन के लिए। ये रहा, पढ़ लीजिए। मैंने अखबार दैनिक कालकेतु उनके हाथ में पकड़ा दिया। खबर इस तरह थी, गत रात पुलिस ने स्ट्रीट स्थित मकान नंबर छत्तीस शेख अब्दुल गफूर के घर पर छापा मारा। हालांकि छापे में कोई गैरकानूनी चीज नहीं पाई गई, लेकिन पुलिस को यकीन है कि इस इलाके में कोई गुप्त जगह है जहां कोकीन का गैरकानूनी धंधा चलता है और उसकी सप्लाई पास पड़ोस और अन्य स्थानों में की जाती है। काफ़ी समय से ये गैंग बड़ी चालाकी से इस गैरकानूनी धंधे को चला रहा है। ये बड़े ही शर्म और खेद की बात है कि अब तक इस गुप्त अड्डे का पर्दाफाश नहीं हो पाया है और अड्डे का नेता अभी भी रहस्य में छिपा बैठा है। खबर पढ़कर अनुकूल बाबू कुछ देर सोचने के बाद बोले, हाँ ये बात तो ठीक है, मुझे भी लगता है कि इस इलाके में ड्रग्स का कोई बड़ा अड्डा है। कभी कभी मुझे उसके निशान भी दिखाई दे जाते हैं। पता है कैसे?
ये जो इतने सारे मरीज मेरे पास आते हैं ना, उनसे। नशेड़ी चाहे जो भी कर ले, वो डॉक्टर से कोकीन के नशे की आदत को कभी नहीं छुपा सकता। हमें उसके लक्षण तुरंत पता चल जाते हैं। लेकिन ये जो अब्दुल गफूर था, ये मुझे नहीं लगता कि ये कोकीन का नशा करता है। उसने मुझे एक बार खुद ही बताया था कि वो नशा करता तो है, लेकिन अफीम का। एक बात बताइए अनुकूल बाबू, मैंने पूछा, हमारे आस पड़ोस में इतनी हत्याएं होती हैं, आपको क्या लगता है इनकी क्या वजह होती होगी? इसका कारण तो बहुत ही आसान है। जो लोग इन गैर कानूनी ड्रग्स का बिजनेस करते हैं, उनके मन में हमेशा डर रहता है कि वो पकड़े ना जाएं। इसीलिए अगर कोई भी आदमी उनके रहस्य को जान जाता है तो उनके पास उसे मारने के अलावा और कोई रास्ता थोड़ी होता है। इसे ऐसे समझने की कोशिश करो, मान लो कि मैं कोकीन का अवैध धंधा करता हूँ और तुम्हें यह बात पता चल जाए तो तुम्हारा जिंदा रहना तो मेरे लिए खतरे की वजह हो गई कि नहीं? अगर तुमने पुलिस के सामने अपना मुंह खोल दिया तो मुझे ना सिर्फ जेल जाना पड़ेगा, बल्कि मेरा सारा बिजनेस भी ठप हो जाएगा, करोड़ों रुपए का माल जब्त हो जाएगा। तो भला क्या मैं ये सब होने दूंगा? और इतना कहकर वो हंसने लगे। लगता है आपने अपराध की साइकोलॉजी पर बड़ा गहरा अध्ययन किया है, मैंने कहा। हाँ, मुझे इस विषय में काफ़ी दिलचस्पी है। इससे पहले कि वो आगे और कुछ कहते, कमरे में एक व्यक्ति ने प्रवेश किया। उसकी उम्र करीब तेईस चौबीस साल की होगी। देखने में पढ़ा लिखा नौजवान लगता था। रंग साफ था, अच्छी कदकाठी और देखने में आकर्षक और अकलमंद लग रहा था। लेकिन उसे देखकर यह भी लगता था कि वो बुरे समय से गुजर रहा है। उसके कपड़े अस्त व्यस्त थे, बाल उलझे हुए, जैसे उनमें कई दिनों से कंघी ना की गई हो। जूते भी धूल में लिपटे हुए थे। उसके मुंह पर बेचैनी झलक रही थी। उसने पहले मुझे देखा, फिर अनुकूल बाबू को, फिर बोला, मुझे पता लगा है कि ये बोर्डिंग हाउस है, क्या यहाँ कोई रूम खाली मिलेगा? अनुकूल बाबू ने सिर हिलाया और कहा, जी नहीं। आप काम क्या करते हैं श्रीमान? वो नौजवान मरीजों वाली बेंच पर बैठ गया और बोला, फिलहाल तो बस खुद को जिंदा रखने की कोशिश कर रहा हूँ। नौकरियों के लिए अप्लाई करता हूँ और कोई सिर छुपाने का ठिकाना ढूंढ रहा हूँ। लेकिन इस अभागे शहर में एक अच्छा बोर्डिंग हाउस ढूंढना भी अपने आप में एक मुसीबत है। सब जगह हाउसफुल का बोर्ड लगा है। सहानुभूति भरे स्वर में अनुकूल बाबू ने कहा, हाँ ये तो है, सीजन के बीच में कोई जगह मिल पाना वाकई मुश्किल है। आपका नाम क्या है श्रीमान? जी अतुल चंद्र मित्र। जब से कलकत्ते आया हूँ नौकरी के लिए ही भटक रहा हूँ। अपने गांव में सब कुछ बेच बाच कर थोड़ी सी रकम साथ लाया था, वो भी ख़त्म होने को आई है। बस पच्चीस तीस रुपये ही बचे हैं अब मेरे पास। ये भी ज़्यादा दिन चलने वाले नहीं हैं, इसीलिए मैं एक अच्छा मैस ढूंढ रहा हूँ। ज़्यादा दिन के लिए नहीं, बस यही कोई महीना बीस दिन के लिए भी मिल जाए तो अच्छा होगा। अगर मुझे दोनों वक्त का खाना मिल जाए और सिर छुपाने के लिए एक छोटी सी जगह, तो मैं खुद को कुछ संभाल लूँगा। मुझे बेहद अफसोस है अतुल बाबू, लेकिन मेरे सारे कमरे पहले ही किराए पर लगे हुए हैं, अनुकूल बाबू ने कहा।
एक गहरी सांस छोड़ते हुए अतुल ने कहा, ठीक है, फिर तो क्या ही किया जा सकता है। चलता हूँ, कोशिश करता हूँ अगर पड़ोस की उड़िया बस्ती में कोई जगह मिल जाए तो। मुझे बस एक ही चिंता है, कहीं रात में मेरे बचे खुचे पैसे भी चोरी ना हो जाएं। क्या एक गिलास पानी मिल सकता है प्लीज़? डॉक्टर पानी लाने अंदर चले गए। मुझे उस नौजवान पर बड़ी दया आ रही थी। कुछ हिचकिचाते हुए मैंने कहा, मेरा कमरा काफ़ी बड़ा है, उसमें दो आदमी आराम से रह सकते हैं, अगर आपको कोई आपत्ति ना हो तो। मेरी बात सुनते ही अतुल जोर से उछल पड़ा और बोला, आपत्ति? क्या कह रहे हैं श्रीमान, मेरे लिए तो ये बड़े ही सौभाग्य की बात होगी। उसने तुरंत पॉकेट से नोटों का बंडल निकाला और बोला, प्लीज बताइए मुझे कितना पैसा देना होगा? आपकी बड़ी दया होगी अगर आप मेरा किराया पहले ही जमा कर लें। उसकी आतुरता देखकर मुझे हंसी आ गई और मैंने कहा, अरे कोई बात नहीं, सब ठीक है, किराया बाद में दे सकते हैं आप, कोई जल्दी नहीं है। तब तक अनुकूल बाबू पानी लेकर आ गए थे। मैंने उनसे कहा, ये नौजवान परेशानी में है अनुकूल बाबू, ये फिलहाल मेरे साथ रह सकता है, मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। अतुल ने आभार भरे स्वर में कहा, इन्होंने मेरे ऊपर बड़ी दया दिखाई है, लेकिन मैं आपको ज्यादा दिन कष्ट नहीं दूंगा। अगर इसी बीच मैं कहीं और इंतजाम कर पाया तो मैं तुरंत चला जाऊंगा। फिर उसने पानी पीकर गिलास मेज पर रख दिया। अनुकूल बाबू ने हैरान होकर मुझे देखा और बोले, आपके कमरे में? चलो ठीक है, मुझे क्या फर्क पड़ता है, अगर आपको कोई परेशानी नहीं है तो फिर मैं भला क्या कहूँ। वैसे ये आपके लिए भी ठीक ही रहेगा, आपके कमरे का किराया आधा आधा हो जाएगा। मैंने तुरंत कहा, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, बात दरअसल ये है कि मुझे लगा कि ये वाकई परेशानी में है। डॉक्टर हंसे और बोले, हाँ ये तो है, ठीक है अतुल बाबू, आप जाइए अपना सामान ले आइए, आपका भी इस घर में स्वागत है। मेरे पास ज़्यादा सामान तो नहीं है, बस एक बेडिंग है और एक थैला। मैं दोनों को होटल के दरबान के पास छोड़कर आया था, अभी जाकर लेकर आता हूँ। ठीक है, आप आ जाइए, उसके बाद लंच हम साथ ही करेंगे। मैंने कहा, ये तो और भी बढ़िया रहेगा, मैं जल्दी ही आता हूँ। इतना कहकर अतुल वहां से चला गया। अनुकूल बाबू किसी सोच में पड़े हुए थे। मैंने पूछा, कहाँ खो गए? कोई परेशानी की बात है क्या? उन्होंने कहा, नहीं नहीं, परेशानी तो कुछ नहीं, किसी की तकलीफ में मदद करना अच्छा काम है, आपने जो किया ठीक ही किया, लेकिन मुझे थोड़ा ये लग रहा था कि बिना जाने पहचाने यूं ही किसी राह चलते को अपने यहाँ रख लेना कुछ ठीक नहीं होगा। लेकिन खैर जो भी हो, भगवान करे हमारे लिए कोई परेशानी ना खड़ी हो। इतना कहकर वे उठे और कमरे से बाहर चले गए। अतुल मित्र ने मेरे कमरे में रहना शुरू कर दिया। अनुकूल बाबू ने एक चारपाई मेरे कमरे में और लगवा दी थी। अतुल दिन में कुछ ही समय के लिए दिखाई देता, अधिकतर वो बाहर ही रहता।
सुबह ही नौकरी की तलाश में निकल जाता और देर रात ग्यारह बजे के आसपास लौटता। बीच में बस लंच के लिए आता और लंच के तुरंत बाद फिर चला जाता। जितना थोड़ा समय भी वो मेस में बिताता था, उतने में ही उसने सभी लोगों से दोस्ती कर ली थी। शाम को कॉमन रूम में हर रोज सब लोग उसका बेसब्री से इंतजार करते, लेकिन क्योंकि उसको ताश खेलना नहीं आता था तो वो थोड़ी देर बाद चुपचाप नीचे डॉक्टर से गप्पे मारने चला जाता। उससे मेरी दोस्ती जल्दी ही हो गई, क्योंकि हम दोनों हम उम्र थे और इसीलिए हमारे बीच जल्दी ही सारी औपचारिकताएं भी खत्म हो गईं। एक हफ्ते तक सब कुछ आराम से चलता रहा, लेकिन उसके बाद मेस में अचानक कुछ अजीब घटनाएं होने लगीं। एक दिन शाम को मैं और अतुल अनुकूल बाबू से बातचीत कर रहे थे। मरीजों की भीड़ घटकर काफ़ी कम रह गई थी, बस इक्का दुक्का मरीज आ रहे थे। अनुकूल बाबू उनको दवा दे रहे थे और साथ ही अपना कैश बॉक्स संभालते हुए हमसे बातें भी कर रहे थे। इलाके में थोड़ी गर्मा गर्मी थी। अफवाहों का बाजार गर्म था, क्योंकि पिछली रात हमारे मेस के सामने के मैदान में एक हत्या हो गई थी और लाश सुबह पाई गई थी। जिसकी हत्या हुई थी, देखने में तो वो आदमी एक बहुत ही गरीब नॉन बंगाली दिखाई दे रहा था, लेकिन उसकी धोती के फेंटे से सौ सौ के नोटों की गड्डी मिली थी। डॉक्टर का इस बारे में कहना था, अजी ये सब कोकीन की तस्करी से ताल्लुक रखता है। अगर हत्या पैसों के लिए की गई होती तो फिर मारने वाला वो नोटों की गड्डी छोड़कर थोड़ी जाता। मुझे तो साफ साफ ये लगता है कि वो आदमी कोकीन खरीदने आया था और इसी दौरान उसे स्मगलर के अड्डे का कोई राज पता लग गया। हो सकता है उसने पुलिस में जाने की या फिर ब्लैकमेल करने की धमकी दी हो और इसीलिए उसकी हत्या हो गई हो। अतुल थोड़ा घबराया हुआ और परेशान था। मैं ये सब नहीं जानता सर, मैं तो डर गया हूँ। आप लोग कैसे इस इलाके में रहते हैं? अगर मुझे पहले पता होता तो मैं यहाँ कभी नहीं आता। डॉक्टर ने हंसकर कहा, तो क्या करते? ज़्यादा से ज़्यादा पड़ोस की उड़िया बस्ती में चले जाते, है ना? लेकिन हमें देखिए, हमें कोई डर नहीं लगता। मैं इस इलाके में पिछले दस सालों से रह रहा हूँ। मैंने कभी आज तक किसी के मामले में हस्तक्षेप नहीं किया। मुझे तो आज तक कोई दिक्कत या परेशानी नहीं हुई। तभी हमें एक आवाज़ सुनाई दी। हमने पीछे घूमकर देखा कि अश्विनी बाबू दरवाजे से झांक कर हमारी बातें सुन रहे थे। हमें अपनी तरफ देखता पाकर उनके चेहरे का रंग पीला पड़ गया। मैंने पूछा, क्या बात है अश्विनी बाबू, आप यहाँ नीचे इस समय क्या कर रहे हैं यहाँ? वो थोड़ा घबरा गए और बड़बड़ाए, नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं, मैं तो आ, बस मुझे बीड़ी चाहिए थी। और फिर वे जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ गए। हम सब ने बारी बारी से एक दूसरे को देखा। बुजुर्ग अश्विनी बाबू के लिए हमारे मन में काफ़ी सम्मान था।
लेकिन वो नीचे आकर चुपचाप हमारी बातें क्यों सुन रहे थे? हम लोग जब रात के खाने पर बैठे तो पता चला कि अश्विनी बाबू पहले ही खाना खा चुके हैं। खाने के बाद मैंने रोज की तरह अपना चुरुट सुलगाया और अपने कमरे में जाने के लिए उठ गया। वहां जाकर मैंने देखा कि अतुल जमीन पर सिर्फ तकिया लगाए लेटा है। मुझे थोड़ी हैरानी हुई क्योंकि अभी इतनी गर्मी शुरू नहीं हुई थी कि फर्श पर सोया जाए। कमरे में अंधेरा था और अतुल चुपचाप लेटा हुआ था। मुझे लगा कि वो थक कर सो गया है, लाइट जलाने से जाग जाएगा, इसलिए अब कुछ पढ़ना लिखना तो हो नहीं सकता था। मैं कमरे में इधर उधर टहलने लगा। तभी मुझे अश्विनी बाबू का ख्याल आया। मुझे लगा मुझे जाकर देखना चाहिए, हो सकता है उनकी तबीयत ठीक ना हो। उनका कमरा मेरे कमरे से बस दो कमरे छोड़कर था। कमरा खुला हुआ था और मेरे आवाज़ देने पर जब कोई जवाब नहीं मिला तो मैं कमरे में घुस गया। लाइट का स्विच दरवाजे के पीछे था। लाइट जलाकर मैंने देखा तो पाया कमरा खाली है। इतनी रात को वो कहाँ चले गए होंगे आखिर? तभी मुझे याद आया, हो सकता है नीचे डॉक्टर से दवा लेने गए हों। मैं तेजी से नीचे गया। डॉक्टर का दरवाज़ा अंदर से बंद था। मैं वापस जा ही रहा था कि कमरे के भीतर से मुझे कुछ आवाज़ें सुनाई दी। अश्विनी बाबू ऊंची आवाज़ में कुछ कह रहे थे। पहले तो मुझे लगा कि मैं उनकी बातें सुनूं, लेकिन फिर मुझे लगा कि ये गलत होगा और इसलिए मैं वापस सीढ़ी चढ़कर अपने कमरे में आ गया। अतुल अभी भी वैसे ही फर्श पर लेटा था। मेरे अंदर आते ही उसने गर्दन उठाकर मुझसे पूछा, अश्विनी बाबू अपने कमरे में नहीं है, है ना? मैं चौंक गया। हाँ, वाकई नहीं है, लेकिन क्या तुम सोए नहीं हो? नहीं, तुम्हारे अश्विनी बाबू नीचे डॉक्टर के कमरे में हैं। तुम्हें कैसे पता? इसके लिए बस एक काम करने की ज़रूरत है। फर्श पर लेट जाओ और अपने कानों को तकिए से लगा दो। अतुल, तुम पागल तो नहीं हो गए हो? अरे पागल नहीं हूं, जरा करके तो देखो। उत्सुकतावश मैंने भी फर्श पर लेटकर तकिए पर कान लगा दिया। कुछ पल के बाद ही मुझे दोनों की आवाज़ें साफ साफ सुनाई देने लगीं। अनुकूल बाबू तेज आवाज में कह रहे थे, लगता है आप उत्सुकता में कुछ ज्यादा ही बेचैन हो गए हैं। ये सिर्फ आपके दिमाग का भ्रम है। गहरी नींद में अक्सर ऐसा हो जाता है। मैं आपको दवा दे रहा हूं, उसे खाकर सोने चले जाएं। सुबह उठने के बाद भी अगर आपको ऐसा कुछ लगे तो आप चाहे जो कर लीजिएगा। जवाब में अश्विनी बाबू ने क्या कहा वो हमें समझ नहीं आया। कुर्सी सरकाने की आवाज़ों से लगा कि दोनों खड़े हो गए हैं। मैं ये कहते हुए फर्श से उठ गया। अरे हाँ, मैं तो ये भूल ही गया था कि डॉक्टर का कमरा हमारे कमरे के ठीक नीचे है। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या मामला है? अश्विनी बाबू को क्या हुआ है? अतुल ने जम्हाई लेते हुए कहा, क्या पता, बहुत रात हो गई है, चलो सोते हैं। मेरे मन में जो संदेह पैदा हुआ था उसे मिटाने के लिए मैंने आखिर पूछ ही लिया, लेकिन आप फर्श पर ऐसे क्यों लेटे थे? क्या उनकी बातें सुनने के लिए?
अरे नहीं, दिन भर सड़कों को नापते नापते मैं बहुत थक गया था और मुझे ठंडा ठंडा फर्श अच्छा लगा, इसलिए मैं लेट गया। लेकिन आपके आने से पहले इनकी तेज तेज आवाज़ें मेरे कानों में पड़ी और मैं जाग गया। मैं जाकर अपने बिस्तर पर लेट गया और थोड़ी देर अश्विनी बाबू के बारे में सोचने के बाद सो गया। सुबह सुबह अतुल ने मुझे जगाया। उस वक्त सात बजे थे। अरे उठो भाई, यहाँ कुछ घपला हुआ है। क्यों, क्या हो गया? मैंने पूछा। अश्विनी बाबू कमरा नहीं खोल रहे हैं, आवाज लगाने के बाद भी जवाब तक नहीं दे रहे हैं। क्या हो गया उन्हें? मैंने पूछा। किसी को कुछ नहीं पता, आओ चलकर देखते हैं। जब हम उनके कमरे के बाहर पहुंचे तो काफी लोग वहां जमा थे। दरवाजा पीटा जा रहा था। अनुकूल बाबू भी नीचे से आ गए थे। सभी लोग काफी उत्सुक दिखाई दे रहे थे क्योंकि अश्विनी बाबू को इतनी देर तक सोने की आदत नहीं थी और अगर वो सो भी रहे थे तो क्या इतने शोर शराबे के बाद भी उनकी नींद नहीं खुली थी। अतुल ने डॉक्टर बाबू के पास जाकर कहा, देखिए मुझे तो दाल में कुछ काला नजर आ रहा है। मेरे ख्याल से हम लोग दरवाज़ा तोड़ देते हैं। हाँ, और कोई चारा भी तो नहीं है। कहीं ऐसा ना हो कि वो बेहोश हो गए हों, वरना जवाब तो ज़रूर देते। हमें ज़्यादा देर नहीं करनी चाहिए। कृपया सब लोग मिलकर दरवाजे को तोड़ डालिए, डॉक्टर बाबू ने कहा। दरवाज़ा गिरते ही जो दृश्य हमारे सामने आया उसे देखकर डर और दहशत से हमारी सांसें रुक गईं। अश्विनी बाबू कमरे के अंदर पीठ के बल लेटे थे। उनका गला एक तरफ से दूसरी तरफ तक कटा हुआ था। खून की धार फर्श पर सिर के नीचे से होते हुए कंधे के नीचे जमकर लाल मखमल के टुकड़े जैसी दिखाई दे रही थी। उनके दाहिने हाथ की उंगलियों के नीचे खून से लथपथ रेजर ब्लेड एक दुष्ट की तरह हमारी नज़रों का मजाक उड़ा रहा था। हम सब पत्थर के बुतों की तरह जैसे अपनी जगहों पर जमे खड़े रह गए। कुछ देर बाद खुद को संभालते हुए अतुल और अनुकूल बाबू ने एक साथ कमरे में प्रवेश किया। अनुकूल बाबू ने घृणा मिश्रित चिंता से लाश को देखा और उखड़ी आवाज में बड़बड़ाए, ओरे बाबा, क्या भयानक! अश्विनी बाबू ने आत्महत्या कर लिया। लेकिन अतुल की नजरें लाश पर नहीं थीं। उसकी नजरें कमरे की हरेक चीज और कमरे के हरेक कोने पर तेज कटार की तरह घूम रही थीं। उसने पहले चारपाई को देखा, सड़क पर खुलने वाली खिड़की से झांक कर देखा और फिर हम लोगों के पास आकर धीरे से बोला, ये आत्महत्या नहीं है, हत्या है, जघन्य हत्या। मैं पुलिस को बताने जा रहा हूं। कृपया कोई भी किसी चीज को हाथ ना लगाए। डॉक्टर बाबू ने हैरानी से कहा, क्या बात कर रहे हैं अतुल बाबू, हत्या? लेकिन दरवाजा तो अंदर से बंद था। और फिर वो देखिए, उन्होंने मृतक के हाथ में मौजूद हथियार की तरफ इशारा किया। अतुल ने सिर हिलाते हुए कहा, ये चाहे जो भी हो, लेकिन ये हत्या ही है। आप सब लोग यहीं रहें, मैं अभी पुलिस को बुलाकर लाता हूँ। इतना कहकर वो तेजी से बाहर चला गया। अनुकूल बाबू हाथों में अपना सिर पकड़कर बैठ गए। हे भगवान, ये सब मेरे ही घर में होना था। पुलिस आई और उसने हम सबसे पूछताछ की, जिसमें नौकर और महाराज भी शामिल थे। लेकिन किसी के भी बयान से ये नहीं पता चल पाया कि उनकी हत्या क्यों हुई होगी। अश्विनी बाबू एक सीधे साधे आदमी थे। मेस और दफ्तर के अलावा उनके और कोई दोस्त नहीं थे। हर शनिवार को वो अपने घर जाया करते थे। पिछले दस बारह सालों से यही क्रम चला आ रहा था। पिछले कुछ समय से उन्हें डायबिटीज़ की बीमारी हो गई थी। बस ऐसी ही कुछ बातों का पूछताछ में पता चल पाया। डॉक्टर बाबू ने भी अपना बयान दिया और जो कुछ उन्होंने कहा उसने अश्विनी बाबू की मौत को और भी ज्यादा रहस्यमयी बना दिया। उन्होंने बताया, अश्विनी बाबू मेरे मेस में पिछले बारह सालों से रह रहे थे। उनका घर बर्दवान जिले के हरिहरपुर गांव में है। वो एक मर्केंटाइल फर्म में नौकरी करते थे। उनका वेतन एक सौ तीस रुपये था। इतनी कम आय में कलकत्ते में पूरे परिवार के साथ रहना संभव नहीं था, इसलिए वो अकेले ही मेस में रहते थे। वो काफ़ी सीधे साधे और जिम्मेदार आदमी थे। उधार लेने में यकीन नहीं करते थे, इसीलिए उनके ऊपर कोई कर्जा वगैरह नहीं था। और जहाँ तक मैं जानता हूँ, उनमें नशे वगैरह की भी कोई आदत नहीं थी। इस मेस का हर व्यक्ति इस बात की पुष्टि कर सकता है। इतने सारे सालों में मैंने कभी भी उन्हें कोई संदिग्ध तरह का आचरण करते नहीं देखा। पिछले कुछ महीनों से उनको डायबिटीज़ की शिकायत हो गई थी, इसीलिए मैं उनका इलाज भी कर रहा था। लेकिन उनके अंदर मानसिक विकार का कोई संकेत मैंने कभी नहीं देखा। कल पहली बार ऐसा हुआ कि उनका व्यवहार मुझे थोड़ा अजीब लगा। कल सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर मैं अपने कमरे में बैठा था, तभी अचानक अश्विनी बाबू अंदर आए और बोले कि वो मुझसे कुछ बात करना चाहते हैं। वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे थे। जब मैंने पूछा कि क्या बात है तो उन्होंने चारों तरफ देखा और फिर धीरे से बोले, अभी नहीं, फिर कभी बताऊंगा। और फिर जल्दीबाजी में ऑफिस के लिए निकल गए। शाम को अजीत बाबू, अतुल बाबू और मैं बातें कर रहे थे। तभी अजीत बाबू ने पीछे मुड़कर देखा कि वो दरवाजे के पीछे छिपकर हमारी बातें सुन रहे थे। जब हमने उनको पुकारा तो कुछ बहाना बनाते हुए तेजी से वहां से चले गए। उसके बाद करीब रात को दस बजे वो मेरे कमरे में आए। अंदर आते ही उन्होंने दरवाज़ा बंद कर लिया और कुछ देर तक पता नहीं क्या क्या बड़बड़ाते रहे। पहले तो बोले कि उन्हें कुछ डरावने सपने आ रहे हैं, फिर बोले उनको कुछ भयानक रहस्यों का पता चला है। मैंने उन्हें शांत करने की कोशिश की, लेकिन वो इतने उत्तेजित थे कि बोलते ही चले गए। आखिरकार मैंने उनको सोने की दवाई दी और कहा कि आज की रात वो उसे खाकर सो जाएं और कल सुबह मैं उनकी बातें सुनूंगा। उसके बाद वो दवा लेकर ऊपर अपने कमरे में चले गए। उसी वक्त मैंने उनको आखिरी बार देखा था और अब सुबह ये हो गया। मुझे उनके मानसिक संतुलन के बारे में कल रात को थोड़ा शक तो ज़रूर हुआ था, लेकिन मैंने सपने में भी ये नहीं सोचा था कि बात इतनी बढ़ जाएगी कि वो आत्महत्या कर लेंगे। डॉक्टर की बात सुनकर इंस्पेक्टर ने पूछा, तो आपको ये लगता है कि ये आत्महत्या है?
और भला क्या हो सकता है? लेकिन फिर भी जो अतुल बाबू हैं, उनको लगता है कि ये हत्या है। इस विषय पर शायद वो मुझसे ज़्यादा जानते हैं। वो ही बताएंगे अपने विचार। इंस्पेक्टर ने अतुल से पूछा, आप ये किस आधार पर कह रहे हैं कि ये आत्महत्या नहीं है? देखिए इंस्पेक्टर, कोई भी आदमी अपना गला इतने विभत्स तरीके से नहीं काट सकता। आपने लाश देखी है ना? जरा खुद ही सोचिए, क्या ऐसा होना संभव है? इंस्पेक्टर ने सवाल किया, क्या आपको इस बात का कोई अंदाजा है कि हत्यारा कौन हो सकता है? जी नहीं। हत्या के पीछे का उद्देश्य आपको समझ आता है? अतुल ने खिड़की की तरफ इशारा करते हुए कहा, वो खिड़की ही हत्या का कारण है। खिड़की हत्या का कारण है? आपका मतलब हत्यारा इस खिड़की से अंदर आया? जी नहीं, हत्यारा तो दरवाजे से ही अंदर आया था। इंस्पेक्टर ने अपनी हंसी रोकते हुए कहा, शायद आपको याद नहीं है अतुल बाबू, मैं आपको याद दिला दूं कि दरवाज़ा अंदर से बंद था और आप लोगों ने ही उसे तोड़ा था। मुझे अच्छी तरह से याद है इंस्पेक्टर। तो क्या अश्विनी बाबू ने हत्या के बाद उठकर दरवाज़ा बंद कर दिया? इंस्पेक्टर थोड़े मजाकिया अंदाज में बोला, जी नहीं, हत्यारे ने हत्या के बाद कमरे से बाहर आकर दरवाज़ा लॉक कर दिया। ये कैसे संभव है? अतुल मुस्कुराते हुए बोला, बड़ा ही आसान है, जरा तसल्ली से सोचेंगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा। जब ये सारी बातें हो रही थी तो अनुकूल बाबू ने दरवाजे को आगे पीछे दोनों तरफ से देखा और बोले, अरे हाँ, अतुल बिल्कुल ठीक कह रहा है, ये बात बिल्कुल सही है। ये दरवाज़ा आसानी से अंदर और बाहर दोनों तरफ से बंद हो सकता है। हम लोगों ने पहले इस बात पर ध्यान ही नहीं दिया, लेकिन ये देखिए, इसमें ये लॉक लगा हुआ है। अतुल ने भी कहा, ये लॉक जिस दरवाजे में लगा होता है उसमें अगर आप बाहर से लॉक लगा दें तो दरवाज़ा बंद हो जाता है, तब वो अंदर से खोले बिना खुल नहीं सकता। इंस्पेक्टर अनुभवी आदमी था, कुछ सोचते हुए वो बोला, हाँ ये हो तो सकता है, लेकिन एक बात अभी भी समझ नहीं आ रही। क्या इसका कोई सबूत है कि अश्विनी बाबू ने रात को दरवाज़ा खुला ही छोड़ दिया था? अतुल ने जवाब दिया, जी नहीं, सच्चाई ये है कि उन्होंने दरवाज़ा लॉक किया था और इस बात का सबूत ये है कि मैंने दरवाज़ा बंद करने की आवाज़ खुद अपने कानों से सुनी थी। ओह, तब तो ये संभव नहीं लगता कि अश्विनी बाबू ने खुद उठकर अपने हत्यारे के लिए दरवाज़ा खोला होगा। इंस्पेक्टर ने कहा, क्या आप लोगों को यहाँ किसी पर संदेह है? इंस्पेक्टर ने सभी को बारी बारी से देखना शुरू कर दिया। हम सभी ने अपनी गर्दन हिलाकर इनकार कर दिया। डॉक्टर बाबू ने कहा, देखिए सर, आप शायद जानते होंगे इस इलाके में आए दिन हत्याएं होना बड़ी बात नहीं है। अभी परसों ही एक हत्या इस घर के ठीक सामने हुई थी। मेरा मानना है कि ये सारी हत्याएं एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। अगर एक का पता लग जाए तो बाकियों के रहस्य का भी पता चल जाएगा, और ये तभी हो सकता है जब हम वाकई अश्विनी बाबू की मृत्यु को हत्या मानकर चलें। हाँ, ये बात तो सही है, इंस्पेक्टर ने कहा, लेकिन अगर हम इसके साथ बाकी दूसरी हत्याओं को भी सुलझाने की कोशिश करेंगे, तब तो मेरे ख्याल से ये जांच कभी खत्म ही नहीं होगी। अतुल ने फिर से बीच में टांग अड़ाई। यदि आप इस हत्या की तह में जाना चाहते हैं तो सिर्फ इस खिड़की पर अपना ध्यान केंद्रित कीजिए। इंस्पेक्टर इस बार थोड़ा खींच गया। उसने कहा, हमें एक नहीं बहुत सारे पहलुओं पर विचार करना होता है अतुल बाबू। अब मुझे आप लोगों के कमरों की तलाशी लेनी है। ऊपर नीचे के सारे कमरों की पूरी छानबीन की गई, लेकिन कहीं से कोई सुराग नहीं मिला। अश्विनी बाबू के कमरे की भी जांच हुई, लेकिन उसमें भी कुछ साधारण से पत्रों के अलावा और कुछ नहीं मिला। रेजर की खाली डिबिया पलंग के नीचे पड़ी थी। हम सब लोग जानते थे कि वो अपनी दाढ़ी स्वयं ही बनाते थे और इसीलिए किसी को भी उस डिबिया को पहचानने में मुश्किल नहीं हुई। उसके बाद उनके कमरे को सील कर दिया गया और दोपहर को डेढ़ बजे के करीब तक अपना काम पूरा करके इंस्पेक्टर चला गया। अश्विनी बाबू के परिवार को तार द्वारा खबर कर दी गई थी। शाम तक उनका बेटा अपने संबंधियों के साथ आ गया। वे सभी लोग इस दुर्घटना से बुरी तरह हैरान थे। हम लोगों का भी हालांकि अश्विनी बाबू से कोई रिश्ता तो नहीं था, लेकिन फिर भी हम सभी शोक से व्याकुल थे। इसके अलावा हम लोग अपनी जान के खतरे से भी डरे हुए थे। अगर ये घटना हमारे एक साथी के साथ हो गई है तो हमारे साथ भी तो हो सकती थी। पूरा दिन इसी उधेड़बुन में बीत गया। रात को सोने से पहले मैं डॉक्टर के पास गया। मुझे ऐसा लगता है डॉक्टर बाबू कि हर सदस्य किसी दूसरी जगह जाने के बारे में सोच रहा है। अनुकूल बाबू ने एक हारी हुई मुस्कान के साथ कहा, इसमें उनका क्या दोष है अजीत बाबू? ऐसी जगह कौन रहना चाहेगा जहां इस तरह की दुर्घटनाएं होती हों। लेकिन मैं अभी तक यही सोच रहा हूं कि यह वाकई में हत्या है भी या नहीं। कोई बाहर का आदमी तो ये कर नहीं सकता। सबको पता है कि मेस का दरवाज़ा रात को अंदर से बंद कर दिया जाता है, इसलिए बाहर का आदमी अंदर आकर सीढ़ियों से ऊपर नहीं जा सकता। फिर भी अगर मान भी लें कि हत्यारा असंभव को संभव बनाने में सफल हो भी गया हो, तो उसे अश्विनी बाबू के कमरे में रेजर ब्लेड कैसे मिल गया? और इसी बात से ये साबित होता है कि इसमें किसी बाहरी आदमी का हाथ नहीं है। और वाकई अगर ऐसा है तो फिर ये काम मेस में रहने वालों को छोड़कर और भला किसका हो सकता है? हम लोगों में से कौन है जो अश्विनी बाबू की जान लेना चाहेगा? बस एक अतुल बाबू ही नए हैं जिनके बारे में हम लोग ज़्यादा जानते नहीं हैं। मैं चौंक गया और मेरे मुंह से निकला, अतुल? अरे नहीं नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं। भला अतुल बाबू क्यों अश्विनी बाबू की जान लेंगे? डॉक्टर बाबू ने कहा, बिल्कुल सही बात। मेरा भी यही मानना है कि ये काम मेस के किसी आदमी का नहीं हो सकता और इसीलिए घूम फिरकर फिर से वही संभावना सामने आ जाती है कि उन्होंने खुद अपनी जान ले ली। मैं अभी भी दुविधा में था।
मुझे ऐसा नहीं लगता। मैंने कुछ कहना चाहा, लेकिन डॉक्टर ने हाथ के इशारे से मुझे रोक दिया। फिर मेरे पास आकर थोड़ा फुसफुसाते हुए बोले, मेरी बात ध्यान से सुनिए। मैं आज सुबह से इसी बारे में सोच रहा हूँ और सोचते सोचते अचानक एक बात मेरे दिमाग में आई है। कल रात जब अश्विनी बाबू मुझसे मिलने आए थे तो वो बहुत ही घबराए हुए लग रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वो अपने आपे में ही नहीं है, जैसे उनका मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। उनकी ऐसी हालत को देखकर मेरे दिमाग में एक विचार आया, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस इलाके में जो कोकेन की स्मगलिंग का धंधा चलता है उससे उनका कोई संबंध रहा हो या वही उसके मुखिया रहे हों और कोई ऐसी घटना घटी हो जिससे उनका राज खुलने का डर पैदा हो गया हो और इसीलिए वो दहशत में आ गए हों। इस तरह की दहशत में आकर इंसान अक्सर अपना मानसिक संतुलन खो बैठता है और हो सकता है इसी के कारण उन्होंने आत्महत्या कर ली हो। मेरा दिमाग इन दलीलों को सुनकर चकरा गया, इसलिए मैंने कहा, मैं कुछ नहीं जानता अनुकूल बाबू, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मेरे ख्याल से आपको अपने इस संदेह की बात पुलिस को बतानी चाहिए। हाँ, कल मैं वही करूँगा। जब तक ये सारा मामला सुलझ नहीं जाता मुझे चैन नहीं मिलेगा। मैं कल ही इंस्पेक्टर से बात करता हूँ। इसके बाद दो तीन दिन और गुजर गए। इस दौरान बार बार पुलिस वाले और सीआईडी के अफसर आते और हमसे अलग अलग तरह से पूछताछ करते। मेस का हर एक सदस्य जल्दी से जल्दी मेस छोड़ने के लिए तैयार था, लेकिन पहल करने से हर कोई डर रहा था। ये बात सभी के मन में थी कि मेस को जल्दी छोड़ देने से पुलिस के मन में शक पैदा हो सकता था। अब तक ये स्पष्ट होने लगा था कि संदेह की सुई मेस के ही किसी आदमी की तरफ झुक रही थी, लेकिन हम लोग ये नहीं जानते थे कि वो व्यक्ति कौन हो सकता था। एक दिन सुबह मैं और अतुल डॉक्टर के ऑफिस में बैठे अखबार पढ़ रहे थे। अनुकूल बाबू के लिए कुछ दवाएं एक बड़े पैकेट में आई थीं और वो उनको खोलकर अपने शेल्फ पर सजा रहे थे। पैकेट के ऊपर अमेरिकन स्टैंप लगी थी। डॉक्टर कभी भी देसी दवाइयों का उपयोग नहीं करते थे। जब भी उन्हें ज़रूरत होती वे उन्हें अमेरिका या जर्मनी से ही मंगाते थे। करीब हर महीने उनके लिए पानी के जहाज से दवाओं के पैकेट आया करते थे। अतुल ने अखबार पढ़कर एक तरफ रख दिया और बोला, आप दवाएं विदेशों से ही क्यों मंगाते हैं अनुकूल बाबू? क्या देसी दवाइयाँ अच्छी नहीं होती? फिर उसने शुगर मिल्क की एक बड़ी बोतल उठाकर दवा बनाने वाली कंपनी का नाम पढ़ा, एरिक एंड हेवल। क्या ये बाजार में सबसे बढ़िया है? उसने पूछा। जी हाँ। अच्छा, ये तो बताइए डॉक्टर बाबू, क्या होम्योपैथी वाकई बीमारियों का इलाज करती है? मुझे तो कई बार संदेह होता है।
एक पानी की बूंद भला किसी का इलाज कैसे कर सकती है? डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा, तो क्या मैं ये समझूं कि ये जो इतने सैकड़ों लोग मुझसे दवाई लेने आते हैं वो सब बीमारी का नाटक करते हैं? अतुल ने उत्तर दिया, शायद इलाज तो प्राकृतिक तरीके से ही हो जाता होगा, लेकिन उसका क्रेडिट दवा को दे दिया जाता है। विश्वास अपने आप में ही एक बड़ा इलाज होता है। डॉक्टर सिर्फ मुस्कुराकर रह गए, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। कुछ देर बाद उन्होंने प्रश्न किया, अखबार में हमारे इस घर का नाम कहीं पर आया है क्या? हाँ है। मैंने खबर जोर से पढ़कर सुनानी शुरू की। श्री अश्विनी चौधरी की दुर्भाग्यपूर्ण हत्या का रहस्य अभी तक पता नहीं लग पाया है। अब सीआईडी ने इस केस का जिम्मा ले लिया है। बताया जा रहा है कि कुछ तथ्यों का पता चला है और अनुमान है कि अपराधी को जल्दी ही पकड़ लिया जाएगा। तभी इंस्पेक्टर ने कमरे में प्रवेश किया। उसके साथ दो सिपाही थे। ये वही पुराना इंस्पेक्टर था। बिना किसी बातचीत के वो सीधे अतुल के पास गया और बोला, आपके नाम वारंट है, आपको हमारे साथ पुलिस चौकी चलना होगा। कृपया कोई बाधा ना डालें, भागने की कोशिश बेकार होगी। रामधनी सिंह, हथकड़ी लगाओ। एक सिपाही आगे बढ़ा और उसने अतुल के हाथों में हथकड़ियां डाल दी। हम सभी डर और आतंक से अपनी जगह पर जड़ खड़े रह गए। अतुल जोर से चिल्लाया, ये सब क्या है? आपको अश्विनी चौधरी की हत्या के अपराध में गिरफ्तार किया जा रहा है। इस बार अतुल ने थोड़ा हंसकर कहा, आह, तो आखिरकार आपका संदेह मेरे ऊपर ही आया। ठीक है, अब तो पुलिस थाने चलना ही पड़ेगा। चलता हूं मैं, और अजीत तुम घबराना मत, मैं निर्दोष हूं, जल्द ही वापस आऊंगा। फिर वे सब लोग वहां से निकलकर चले गए। दहशत से पीले पड़े चेहरे के साथ डॉक्टर ने कहा, तो वो अतुल बाबू निकले। कितनी अजीब बात है। चेहरा देखकर किसी के स्वभाव का पता लगाना असंभव है, और मेरे तो जैसे शब्द ही खो गए थे। अतुल और हत्यारा, इतने दिन साथ रहते हुए मुझे उससे एक अजीब सा लगाव हो गया था। मैं इस बात पर यकीन नहीं कर पा रहा था कि अतुल हत्यारा भी हो सकता था। आपको याद होगा, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि किसी अजनबी को शरण देते समय दो बार सोच लेना चाहिए, लेकिन कौन कह सकता था कि देखने में ऐसा भोला भाला दिखने वाला ये आदमी हत्यारा निकलेगा। डॉक्टर ने कहा। मेरा मन बहुत अशांत हो रहा था। मैं कुर्सी से उठकर अपने कमरे में चला गया और दरवाज़ा बंद करके बिस्तर पर लेट गया। सामने अतुल का सामान रखा हुआ था। उसे देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। उससे मुझे एहसास हुआ कि वो मेरे कितना नज़दीक आ गया था। जाते समय उसने कहा था कि वो निर्दोष है, तो क्या पुलिस से गलती हुई है?
उस रात अतुल फर्श पर लेटकर अश्विनी बाबू और डॉक्टर की बात सुन रहा था। वो ऐसा क्यों कर रहा होगा? उसका क्या प्रयोजन था? और फिर उसके बाद मैं भी तो सो गया था। क्या पता उसी बीच अतुल ने जाकर वाकई। लेकिन फिर ये भी तो है कि एक अकेला वही था जो शुरू से ही ये कह रहा था कि ये आत्महत्या नहीं है, हत्या है। अगर हत्या उसी ने की होती तो क्या वो ऐसा कहकर खुद अपने ही गले में फंदा लगाता? लेकिन ये भी तो हो सकता है कि उसने खुद को संदेह से दूर रखने के लिए जानबूझकर ऐसा किया हो, ताकि पुलिस ये सोचे कि क्योंकि उसने खुद ही हत्या की बात पर जोर दिया है, इसलिए वो तो हत्यारा हो ही नहीं सकता। तरह तरह के विचार मेरे दिमाग में आ जा रहे थे। तब तक दोपहर के तीन बज गए थे। तभी मुझे एक विचार सूझा, क्यों ना मैं किसी वकील से राय लूं। ये बात मुझे जंची और मैं किसी वकील का इंतजाम करने के लिए तैयार होने लगा। इतने में दरवाजे पर आहट सुनाई दी। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने अतुल खड़ा था। अतुल, तुम आ गए? मैंने खुशी से उसे बाहों में भर लिया। वो सारी बातें कि वो अपराधी है या नहीं, मेरे दिमाग से ऐसे गायब हो गईं जैसे कभी वहां थी ही नहीं। उसके बाल उलझे हुए थे और चेहरे पर थकान के लक्षण। वो मुस्कुराकर बोला, हाँ मैं आ गया। उन्होंने मुझे बड़ा परेशान किया। बड़ी मुश्किल से मुझे एक सज्जन मिले जिन्होंने मेरी बेल कराई, वरना तो आज जेल ही जाना पड़ जाता। तुम कहीं जा रहे थे क्या? हाँ, वो ज़रा वकील के पास जा रहा था। अतुल ने प्यार से मेरे हाथों को दबाकर कहा, मेरे लिए ना, अगर ऐसा है तो फिर अब उसकी ज़रूरत नहीं है। फिलहाल मुझे अस्थाई बेल मिल गई है, लेकिन तुमने मेरी इतनी चिंता की, उसके लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। उसके बाद हम लोग कमरे में वापस आकर बैठ गए। अपनी कमीज़ उतारते हुए अतुल ने कहा, ओहो, मेरा तो सर चकरा रहा है। मैंने दिन भर से कुछ खाया नहीं है। लगता है तुमने भी नहीं खाया है। चलो जल्दी से नहा लें और फिर चलकर खाना खाएं। मेरे पेट में तो चूहे दौड़ रहे हैं। मैं अपने मन के संदेह को समाप्त करना चाहता था। मैंने धीमे स्वर में उससे पूछा, अतुल, क्या तुमने क्या तुमने क्या? सीधे सीधे बोलो ना कि क्या मैंने अश्विनी बाबू की हत्या की थी? ये बहस हम लोग बाद में करेंगे, इस समय खाना ज़रूरी है। तभी डॉक्टर कमरे में आ गए। अतुल ने उन्हें देखकर हंसते हुए कहा, खोटा सिक्का कहीं भी नहीं चलता डॉक्टर साहब। मेरी हालत भी बिल्कुल वैसी ही है। पुलिस ने भी मुझे बैरंग वापस लौटा दिया। गंभीर मुखमुद्रा में डॉक्टर ने कहा, ये जानकर खुशी हुई अतुल बाबू कि आप वापस लौट आए हैं। शायद पुलिस ने भी आपको निर्दोष पाया हो और छोड़ दिया हो, लेकिन मुझे बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ेगा कि अब आप यहाँ पर और नहीं रह पाएंगे। मेरा मतलब आप समझ ही गए होंगे ना। दरअसल ये पूरे मैस का सवाल है, सभी जाना चाह रहे हैं। आप मुझे गलत मत समझिएगा, लेकिन मेरी मजबूरी है। अतुल ने तुरंत जवाब दिया, हाँ हाँ मैं समझता हूँ। मेरे ऊपर तो अपराधी का ठप्पा लग ही चुका है।
मुझे शरण देकर आप भला क्यों मुसीबत में पड़ना चाहेंगे? तो आप क्या चाहते हैं कि मैं आज ही मैस छोड़कर चला जाऊं? डॉक्टर कुछ देर तो चुप रहा, फिर अनिच्छा से बोला, ठीक है, आज आज की रात रह जाइए, लेकिन कल सवेरे तो। हाँ हाँ ठीक है, मैं कल आपको कष्ट नहीं दूंगा। कल मैं कोई और जगह तलाश कर लूँगा, और कुछ ना मिला तो आखिर मैं पड़ोस के उड़िया होटल में रह जाऊंगा। इतना कहकर वो हंस दिया। अनुकूल बाबू ने पुलिस स्टेशन में हुई बातों को पूछना चाहा, लेकिन अतुल एक दो मामूली बातें बताकर नहाने चला गया। डॉक्टर ने मुझसे कहा, लगता है अतुल बाबू मुझसे नाराज़ हो गए, लेकिन मेरे पास दूसरा कोई रास्ता भी तो नहीं है। मेरा मैस पहले ही बदनाम हो चुका है और अगर मैं उसमें किसी अपराधी को शरण दूं तब तो यहाँ कोई रहने के लिए नहीं आएगा, और वैसे भी सुरक्षा की दृष्टि से भी ये उचित नहीं लग रहा। आप ही कहिए, मैंने कुछ गलत किया क्या? मैंने उदासी से उनकी हाँ में हाँ मिलाई और कहा, देखिए आप यहाँ के मालिक हैं, आपको जो ठीक लगता है आप वही कीजिए। लंच के बाद मैं और अतुल अपने कमरे में आ रहे थे कि हमने देखा कि घनश्याम बाबू अपने ऑफिस से वापस आ रहे हैं। उन्होंने जैसे ही अतुल को देखा उनका चेहरा सफ़ेद हो गया। फिर वो तेज़ कदमों से अपने कमरे में चले गए। उसी शाम अतुल ने मुझे बताया, अरे अजीत बाबू, हमारे दरवाजे में जो लॉक लगा था लगता है वो टूट गया है। मैंने जाकर देखा तो वाकई हमारे दरवाजे का विदेशी येल ताला काम नहीं कर रहा था। हमने अनुकूल बाबू को बताया। उन्होंने भी आकर देखा और बोले, इन विदेशी तालों में यही समस्या है, जब तक ठीक हैं तब तक तो बढ़िया काम करते हैं, पर अगर खराब हो जाएं तो इंजीनियर को छोड़कर और कोई ठीक कर ही नहीं सकता। हमारे देसी ताले इससे ज़्यादा अच्छे हैं। खैर, मैं कल सुबह पहला काम इसे ठीक कराऊंगा। फिर वो सीढ़ियों से वापस उतर गए। रात को सोने से पहले अतुल ने कहा, अजीत, मेरा सिर दर्द से फटा जा रहा है, क्या कोई दवाई बता सकते हो? मैंने सुझाया, तुम नीचे अनुकूल बाबू से दवा क्यों नहीं ले लेते? होम्योपैथी? हाँ, उससे भला कुछ होता भी है। अरे इतनी भी बुरी नहीं होती होम्योपैथी, एक बार ट्राई करके तो देखो। मैंने कहा, चलो ठीक है, देख लेते हैं। वैसे तो पानी की बूंदें भला कुछ कर थोड़े ही सकती हैं, लेकिन तुम कहते हो तो यही सही। मैंने कहा, मैं भी चलता हूँ तुम्हारे साथ, मुझे भी थोड़ी तबीयत खराब लग रही है। डॉक्टर अपना क्लिनिक बस बंद करने ही जा रहे थे। अतुल ने उनसे कहा, हम लोग आपकी दवा चखने आए हैं, मुझे बड़े ज़ोर का सिर दर्द हो रहा है, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? डॉक्टर ने प्रसन्न मुद्रा में कहा, हाँ हाँ अवश्य, मैं ज़रूर आपको राहत दिला सकता हूँ। ये और कुछ नहीं, थोड़ी सी बदहज़मी है जो आपको परेशान कर रही है, इसी कारण सिर दर्द हो रहा है। आप बैठिए, मैं अभी एक डोज देता हूँ। उन्होंने शेल्फ से थोड़ी दवा निकाली और उसकी एक पुड़िया बनाकर अतुल को दे दी। इसे खाकर सो जाइए, आपको याद भी नहीं रहेगा कि आपको कभी सिर दर्द था।
फिर मैंने भी उनसे थोड़ी बेचैनी की शिकायत की और उन्होंने एक दूसरी दवा की पुड़िया मुझे बनाकर दे दी। जब हम दवा लेकर वापस जा रहे थे कि अतुल ने अचानक अनुकूल बाबू से सवाल किया, क्या आप व्योमकेश बख्शी नाम के किसी आदमी को जानते हैं? नहीं तो ये कौन है? अनुकूल बाबू ने पूछा। ये तो मैं भी नहीं जानता, अतुल ने कहा। मैंने उनका नाम आज पुलिस स्टेशन में सुना था। मुझे लगता है वो ही इस केस के इंचार्ज हैं। नहीं, मैंने ये नाम कभी नहीं सुना, डॉक्टर ने कहा। अपने कमरे में लौटने के बाद मैंने अतुल से कहा, देखो अतुल, अब तुमको सारी बात मुझे बतानी ही होगी। कौन सी सारी बात? मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम मुझसे कुछ छिपा रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं चलेगा। तुम्हें मुझे सब बताना ही होगा। अतुल कुछ देर शांत बैठा रहा। फिर एक नज़र दरवाजे पर डालकर वो बोला, अच्छा ठीक है, बताता हूँ। यहाँ इधर आकर बैठो। फिर अतुल दरवाज़ा बंद करके मेरे पास आ गया। मेरे हाथ में दवा की पुड़िया थी। मैंने सोचा मैं उसे खा लूँ, फिर उसकी बात सुनूँगा, लेकिन उसने मुझे रोक दिया। पहले मेरी बात सुन लो, फिर दवा खा लेना। उसने लाइट बंद कर दी और मेरे कान के पास आकर आहिस्ता आहिस्ता कुछ बोलने लगा। मैं चुपचाप बैठा हुआ उसकी कहानी सुनता रहा। करीब पौने घंटे के बाद उसने कहा, आज के लिए इतना काफ़ी है, बाकी कहानी कल तक इंतज़ार कर सकती है। अभी काफ़ी टाइम है, दो बजे से पहले कुछ नहीं होने वाला। क्यों ना तब तक थोड़ी देर सो लिया जाए। समय होने पर मैं तुम्हें जगा दूंगा। फिर हम दोनों अपने अपने बिस्तरों पर लेट गए। डेढ़ बजे के करीब भी मैं जागा हुआ था। मेरे कान इतने चौकन्ने थे कि मुझे अपने दिल की धड़कन भी साफ सुनाई दे रही थी। मेरी मुट्ठी में वो चीज़ जकड़ी हुई थी जो अतुल ने मुझे दी थी। तभी मेरे कंधे पर अतुल का हाथ मुझे महसूस हुआ और मैं और ज़्यादा चौकन्ना हो गया। ये संकेत हमने पहले से ही तय किया हुआ था। मेरी सांस धीमी और गहरी हो गई, जैसी सोए हुए आदमी की होती है। मैं जान गया था कि अब वो घड़ी आ चुकी है। दरवाज़ा कब खुला ये मुझे पता नहीं चला, लेकिन एकाएक अतुल के बेड पर एक धमाका हुआ और कमरे में रोशनी हो गई। मैं हाथ में लोहे की छड़ लेकर झपट्टे के साथ खड़ा हो गया। अतुल एक हाथ में रिवॉल्वर लिए और दूसरे हाथ से लाइट के स्विच को दबाए खड़ा था। उसके बेड के पास घुटनों के बल झुके हुए अनुकूल बाबू उसे ऐसे घूर रहे थे जैसे एक घायल शेर अपने शिकारी को घूरता है। तभी कमरे में अतुल की आवाज़ गूंजी, ओहो, बड़ा बुरा हुआ अनुकूल बाबू, आप जैसा अनुभवी आदमी भी खाली एक तकिए में ही छुरा घोंप पाया। अब जरा हिलने डुलने की कोशिश बंद कीजिए और उस छुरे को फेंक दीजिए। ना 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 ना, जरा भी हिले तो गोली चला दूंगा। अजीत, तुम जाकर खिड़की खोल दो और देखो बाहर जो पुलिस खड़ी इंतजार कर रही है उन्हें अंदर आने को कहो। डॉक्टर मौका देखकर दरवाजे की तरफ झपटा, लेकिन अतुल के मजबूत हाथ का एक मुक्का उसके जबड़े पर लगते ही वो नीचे गिर पड़ा। अच्छा ठीक है, मैं भागने की कोशिश नहीं करूंगा, लेकिन ये तो बताओ कि मुझ पर इल्जाम किस बात का है?
उसने तीखे स्वर में कहा। उसकी लिस्ट बनने में तो बहुत समय लगेगा डॉक्टर बाबू। पुलिस ने पूरी चार्जशीट बनाकर रखी है, समय आने पर आपको वो मिल जाएगी। लेकिन अभी के लिए मैं आपको सत्यान्वेषी व्योमकेश बख्शी पर हमला करने और उसकी जान लेने की कोशिश करने के लिए पुलिस को सौंप रहा हूं। तब तक इंस्पेक्टर और उसके साथ दो सिपाही कमरे में आ चुके थे। उसने अनुकूल बाबू के हाथों में हथकड़ी पहना दी। खूंखार आंखों से सबको घूरते हुए डॉक्टर गुर्राया, ये षड्यंत्र है। इस व्योमकेश बख्शी और पुलिस ने मिलकर मुझे झूठे केस में फंसाया है। मैं तुम सबको छोड़ूंगा नहीं। इस देश में कानून नाम की कोई चीज है और मेरे पास पैसे की भी कमी नहीं है। हाँ हाँ, जरूर कीजिएगा। पैसे की कमी आपके पास भला क्यों होने लगी? आखिर बाजार में कोकीन का इतना अच्छा दाम जो मिलता है। अतुल ने बड़े ही मजेदार स्वर में कहा, क्या सबूत है इस बात का कि मैं कोकीन का धंधा करता हूं? बहुत ही बढ़िया सबूत है। आपकी शुगर मिल्क की वो बोतलें भूल गए? डॉक्टर इस तरह से चौंका जैसे उसके पैर के नीचे सांप आ गया हो, लेकिन बोला कुछ नहीं। उसकी आंखों से गुस्से की चिंगारियां निकल रही थीं। मैं ये सोच सोचकर कांप रहा था कि पिछले कुछ महीनों से मैं इस व्यक्ति के साथ इस तरह से रह रहा था जैसे वो मेरा सबसे करीबी दोस्त हो। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। अतुल ने डॉक्टर से सवाल किया, अच्छा ये तो बताइए डॉक्टर बाबू कि कल रात आपने हमें जो दवा दी थी वो क्या था? मॉर्फिया का पाउडर? मॉर्फिया का पाउडर? ठीक है, नहीं बताएंगे, कोई बात नहीं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। केमिकल जांच में तो सब कुछ पता चल ही जाएगा। इतना कहकर अतुल ने अपना चुरुट जलाया और बिस्तर पर सहारा लगाकर बैठ गया। इंस्पेक्टर ने हमारे बयान लिए। डॉक्टर के रूम की तलाशी हुई जिसमें कोकीन से भरी दो बड़ी बोतलें पाई गईं। लगभग सुबह होने वाली थी जब डॉक्टर और उसके माल के साथ पुलिस वहां से निकली। अतुल ने मुझसे कहा, चलो ये मामला तो निपट गया, क्यों ना अब मेरे घर चलकर एक एक कप चाय पी जाए। कुछ ही देर के बाद हम लोग हैरिसन रोड पर बनी एक तीन मंजिली इमारत के सामने उतरे। घर के बाहर गेट पर पीतल की नेम प्लेट पर लिखा था, व्योमकेश बख्शी, सत्यान्वेषी, the inquisitor. Byomkesh बड़ी ही अदा से मुस्कुराते हुए बोला, वो आए हमारे घर, खुदा की कुदरत है, कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं। मैंने सवाल किया, ये सत्यान्वेषी, the inquisitor, ये सब क्या है? यही तो है मेरी पहचान। मैं जासूस शब्द पसंद नहीं करता और इन्वेस्टिगेटर भी कुछ खास अच्छा नहीं है, इसीलिए मैं अपने आप को सत्यान्वेषी यानी सच की खोज करने वाला कहता हूँ। आपको ये नाम पसंद नहीं आया? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, अच्छा है, मैंने कहा। व्योमकेश इमारत की पूरी दूसरी मंजिल में रहता था। कुल मिलाकर चार से पांच विशाल कमरे थे जिन्हें काफ़ी अच्छे ढंग से सजाया गया था। क्या तुम अकेले ही रहते हो? मैंने पूछा। हाँ, बस मेरा सेवक पुतीराम मेरे साथ रहता है। काफ़ी अच्छी जगह है। कब से रह रहे हो यहाँ? मैंने पूछा। करीब एक साल हो गया।
बस उस थोड़े समय के लिए नहीं था जब तुम्हारे मेस में रुका हुआ था। इसी बीच पुतीराम ने चाय बना दी थी। गर्मा गर्म चाय की चुस्कियों के साथ व्योमकेश ने कहा, मेरे ख्याल से कुछ दिन जो मैंने भेस बदलकर तुम्हारे यहाँ बिताए वो वाकई काफ़ी रोचक थे, लेकिन आखिरी दिनों में डॉक्टर ने मुझे पकड़ लिया था और उसके लिए भी मैं खुद ही जिम्मेदार था। वो कैसे भला? दरअसल खिड़की के बारे में मैंने ही पहली बार जिक्र किया था और उसी से मेरा राज खुल गया। नहीं समझे? अरे भाई, अश्विनी बाबू ने उसी खिड़की से तो। नहीं नहीं, ऐसे नहीं, मैंने उसे टोका। पहले पूरी कहानी शुरू से बताओ। व्योमकेश ने चाय की दूसरी चुस्की लेकर कहना शुरू किया, कुछ तो मैंने तुम्हें कल रात ही बता दिया था, अब बाकी की कहानी सुनो। तुम्हारे इलाके में हर दिन जो हत्याएं हो रही थीं उसको लेकर पुलिस काफी परेशान थी। पुलिस पर एक तरफ से तो सरकार का दबाव बढ़ रहा था, दूसरी तरफ प्रेस ने उसे परेशान किया हुआ था। तब ऐसी स्थिति में मैं पुलिस कमिश्नर से जाकर मिला और मैंने उनको बताया कि मैं एक प्राइवेट डिटेक्टिव हूँ और मुझे यकीन है कि मैं इन हत्याओं के रहस्य का पता लगा सकता हूँ। थोड़ी नानुकुर के बाद कमिश्नर ने मुझे इस बात की परमिशन दे दी कि मैं स्वतंत्र रूप से इस केस की छानबीन कर सकता हूँ। शर्त केवल ये थी कि इस बात की जानकारी सिर्फ मुझे और कमिश्नर को ही होगी और इस तरह से मैं तुम्हारे मेस में आया। छानबीन करने के लिए ये ज़रूरी था कि मुझे काम करने के लिए कोई ऐसी जगह मिले जो वारदात की जगह के एकदम पास हो। इसी उद्देश्य से मैंने उस मेस को चुना था। उस टाइम तक मुझे ये नहीं पता था कि अपराधी का अड्डा भी उसी घर में है। शुरू में डॉक्टर मुझे काफ़ी सज्जन आदमी लगा। मुझे पहली बार उसके ऊपर संदेह अश्विनी बाबू की मौत से एक दिन पहले हुआ। शायद तुमको याद हो, उस दिन हमारे मेस के सामने एक गरीब आदमी की लाश मिली थी। जब डॉक्टर ने ये बात सुनी कि जो आदमी मरा था उसकी धोती के फेंटे से एक हजार के नोट मिले, तो उसके मुंह पर एक पल भर के लिए नोटों के हाथ से निकलने के लालच का भाव मुझे दिखाई दिया और उसके बाद से मेरा सारा संदेह उसी के ऊपर केंद्रित हो गया। फिर उस दिन की बात जब अश्विनी बाबू छुपकर हमारी बातें सुन रहे थे। असल में वो हमारी बातें सुनने नहीं आए थे, बल्कि डॉक्टर से बात करने आए थे। जब उन्होंने देखा कि हम लोग वहां पर बैठे हैं तो वो बहाना बनाकर वापस चले गए। उसके बाद मैंने डॉक्टर से हुई उनकी बातों को फर्श पर लेटकर सुना। तब तक भी मेरे दिमाग में कुछ स्पष्ट नहीं हो पा रहा था, लेकिन इतना मुझे आभास हो गया था कि अश्विनी बाबू ने कोई भयंकर घटना देखी है। लेकिन उस रात जब उनकी हत्या हुई तो मेरे दिमाग में सारी चीजें एकदम साफ हो गईं। डॉक्टर बड़े ही गोपनीय तरीके से गैरकानूनी ड्रग्स का धंधा करता था।
जो कोई भी उसके भेद को जान जाता था उसे वो फौरन रास्ते से हटा दिया करता था, और यही कारण था कि जिसकी वजह से अभी तक उसे कोई पकड़ नहीं पाया था। जो आदमी सड़क पर मरा पाया गया वो अनुकूल बाबू का ही दलाल था या फिर कोई माल सप्लाई करने वाला था। उस रात जब वो व्यक्ति डॉक्टर के पास आया तब दोनों में लड़ाई हो गई होगी। हो सकता है उस आदमी ने अनुकूल बाबू को ब्लैकमेल करने की कोशिश की हो या फिर पुलिस में जाने की धमकी दी हो, और इसीलिए जब वो जाने लगा तो अनुकूल बाबू ने उसका पीछा किया और मौका मिलते ही उसे मार डाला। अश्विनी बाबू ने ये घटना अपनी खिड़की से देखी और वो इतनी बुरी तरह से घबरा गए कि कुछ हद तक मतिभ्रष्ट हो जाने की स्थिति में पहुंच गए और उसी स्थिति में वो इस बात की जानकारी डॉक्टर को देने गए। मैं ये तो नहीं कह सकता कि इस बात के पीछे उनका क्या इरादा था। मुझे ऐसा लगता है कि वो अनुकूल बाबू के एहसानों से दबे हुए थे और शायद इसीलिए उनको इस घटना से सचेत करना चाहते थे। लेकिन उस बात का परिणाम ठीक उल्टा हुआ। डॉक्टर की नज़रों में अश्विनी बाबू ने उनका राज जानकर जिंदा रहने का अधिकार खो दिया। उसी रात जब वो बाथरूम जाने के लिए उठे तो उसने उनको मार डाला। मैं ये तो नहीं कह सकता कि शुरू में डॉक्टर को मेरे ऊपर शक हुआ था या नहीं, लेकिन जब मैंने बार बार पुलिस को ये कहा कि वो खिड़की ही हत्या का कारण है, उस वक्त डॉक्टर ये समझ गया कि मैं कुछ जान गया हूँ और इसीलिए उसकी नज़रों में मैंने भी जीने का अधिकार खो दिया। और फिर उसके बाद पुलिस ने एक गलती कर दी, उन्होंने मुझे गिरफ्तार कर लिया। वो तो खैर चलो कोई बात नहीं, कमिश्नर ने खुद आकर मुझे छुड़ा दिया। मैं मैस में वापस लौट आया और तब अनुकूल बाबू को ये पक्का यकीन हो गया कि मैं इन्वेस्टिगेटर हूँ। उन्होंने अपने विचारों को छुपा लिया और अपना बड़ा दिल दिखाते हुए मुझे उस रात वहां रहने की परमिशन दे दी। उनकी इस परमिशन के पीछे सिर्फ एक ही वजह थी कि उसी रात किसी भी टाइम वो मुझे मौत के घाट उतार दें। मैं उस वक्त तक डॉक्टर के बारे में जान तो चुका था, लेकिन मेरे पास उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं था। यदि मैं उस टाइम उसके ऊपर दोष लगाता और उसके कमरे की तलाशी हो भी जाती तो कुछ कोकीन की बोतलों के अलावा और कुछ नहीं मिलता। उनके आधार पर उसे जेल तो हो जाती, लेकिन कानून की निगाह में ये साबित नहीं किया जा सकता था कि सारी हत्याएं उसी ने की हैं। इसके लिए मुझे उसे ट्रैप करना ज़रूरी था। दरवाजे के ताले में एक नाखून फंसाकर मैंने उसे जाम कर दिया। जब डॉक्टर ने ये सुना तो वो मन ही मन खुश हो गया कि अब हमारा दरवाज़ा रात भर खुला रहेगा। और उसके बाद जब हमने जाकर उससे दवा मांगी तब तो उसकी बाँछें ही खिल गईं। उसने हमें मॉर्फिया की डोज दे दी और ये समझ लिया कि हम उसे खाकर उसके आने तक बेहोश पड़े रहेंगे और वो बड़ी ही आसानी से हमें हमेशा के लिए मौत की नींद में सुला देगा। और इस तरह से वो खुद मेरे जाल में फंस गया। मैंने बड़े ही ध्यान से ये सारी कहानी सुनी और व्योमकेश की बुद्धिमत्ता से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सका। फिर मैंने कहा, काफ़ी देर हो गई है, अब मुझे चलना चाहिए व्योम। तुम तो फिलहाल उस तरफ जाना नहीं चाहोगे? बिल्कुल नहीं। लेकिन क्या तुम मेस जा रहे हो? हाँ। क्यों भला? अरे क्यों भला क्या मतलब भाई, क्या मुझे अपने घर वापस नहीं जाना है?
जाना तो है, लेकिन मैं ये सोच रहा था कि तुम्हें भी तो आखिरकार मेस छोड़ना ही पड़ेगा, तो क्यों ना यहाँ मेरे साथ आकर रहो। ये जगह भी ठीक ठाक ही है। कुछ पल चुप रहने के बाद मैंने कहा, क्या मेरा एहसान उतारना चाहते हो? व्योमकेश ने अपनी बाहें मेरे कंधे पर रख दी और बोला, अरे नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं है। असल में बात क्या है कि कुछ हफ्ते तुम्हारे साथ रहकर मुझे उस चीज़ की आदत पड़ गई है। अब अगर तुम यहाँ नहीं रहोगे तो मुझे तुम्हारी बहुत कमी महसूस होगी। क्या वाकई ऐसी बात है? बिल्कुल यही बात है। ऐसी बात है तो मैं यहीं रहूंगा, मैं अपना सामान लेकर आता हूँ। इतना कहकर मैं बाहर निकल गया। पीछे से व्योमकेश की आवाज़ आई, अजीत बाबू मेरा सामान लाना मत भूल जाइएगा। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।